सभी Goenkans को मेरा प्यार भरा प्रणाम। आशा है आप सभी बच्चे अपने अपने घरों में स्वस्थ हैं, सुरक्षित हैं। आप सभी Goenkans का मेरी कक्षा में हार्दिक स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज के विषय में शब्दार्थ करेंगे जो आपके विषय, जो आपकी कविता पृथ्वी से लिए गए हैं। शुरू करते हैं। सभी बच्चे दिए गए शब्दार्थों को समझकर अपनी अपनी पुस्तिका पर लिखेंगे और याद करेंगे। पहला शब्द दिया गया है पृथ्वी। पृथ्वी का अर्थ क्या है? धरती। दूसरा शब्द दिया गया है धुरी और धुरी का अर्थ क्या है? मध्य बिंदु। तीसरा शब्द दिया गया है परिक्रमा करना। इसका अर्थ क्या है? जी हाँ, किसी के चारों ओर घूमना। आशा है आप सभी बच्चे अपनी अपनी पुस्तक पर देख रहे हैं और दिए गए शब्दार्थों को समझ रहे हैं। अगला शब्द दिया गया है ऋतुएं और अर्थ है मौसम। अगला शब्द त्योहार। त्योहार का अर्थ क्या है? पर्व। अगला शब्द दिया गया है ब्रह्मांड। ब्रह्मांड का अर्थ आएगा सृष्टि। आखिरी शब्द है चंदा। चंदा यानी चंद्रमा। तो दिए गए शब्दार्थों को सभी बच्चे अपनी अपनी पुस्तिका पर लिखेंगे और याद करेंगे। आगे दिया गया है सही शब्द चुनकर सही का निशान लगाओ व पंक्तियां पूरी करो। जैसा कि आपने कविता पढ़ी है तो दिए गए शब्दों को चुनकर पंक्तियों को पूरा करना है। जैसे कि पहले स्थान में लिखा है वाक्य को मैं बांध कर रखती, तो कविता में आपने पढ़ा था किसे बांध कर रखती? चंदा। तो आप सभी बच्चे लिखेंगे चंदा को मैं बांध कर रखती। अगला दिया गया है कितने रूप बदलता है। जैसा कि हमने कविता में भी पढ़ा था, तो आप सभी बच्चे लिखेंगे कितने रूप बदलता है। प्यारे बच्चों, आज के कार्य में, आज के विषय में दो कार्य आपको दिए गए हैं। शब्द अर्थ सभी बच्चे अपनी अपनी पुस्तिका पर लिखेंगे और इस कार्य को सभी बच्चे अपनी पुस्तक पर पूरा करेंगे। आप सभी Goenkans के लिए आज की कक्षा में इतना ही। आपसे फिर मिलेंगे अगली कक्षा में। दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।